अरे अब की इलेक्शन ललितेश सिलेक्शन करना है सबको भाई, इसी में है सबकी। योगी को देखा मोदी को देखा, हाथी वाली गई लहराई, न करना गलती भाई।
इस समय हम औराई विधानसभा में हैं और आप लोग जानते हैं कि अपने चैनल के माध्यम से हम लगातार भदोही लोकसभा का जो चुनावी माहौल है वो आप लोगों को दिखा रहे हैं। हमारे बीच इस समय डॉक्टर साहब हैं और भी तमाम लोग हैं जो कि डॉक्टर के साहब के अच्छा इनके मतलब लगभग लगभग पेशेंट यहाँ पे आते रहते हैं, तो मैंने सोचा थोड़ा सा रुकते हैं इनके डिस्पेंसरी पे और बात करने का प्रयास करते हैं कि क्या माहौल है इस बार चुनाव का और इस बार जनता जो है वो किसके साथ है।
डॉक्टर फूलचंद पाल।
सबसे पहले भैया हैं, आइए इनसे बात करते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम सिंगर अमरजीत यादव और स्टार प्रचारक मुंबई समाजवादी पार्टी से।
मतलब आप समा, समाजवादी पार्टी से हैं और सिंगर भी हैं। सिंगर हैं तो गाना वाना तो जरूर गाते होंगे।
अरे तुरंत की
हाँ चलिए, क्या माहौल है इस बार आप यहाँ चुनाव में?
माहौल तो भैया तो भदोही का रैली देख के मनाई के तो जन बा दिमाग तो फिसला गा हो, जे न देबे हो त्यो दे दे।
अच्छा, किसकी रैली?
समाजवादी पार्टी का अखिलेश यादव जी जो आए थे वो रैली का माहौल देख के तो बड़े बड़े लोग जो है जो सोचेंगे चलो भाई सपा में हाथ धोते हैं बहती गंगा में।
हाँ, लेकिन इसके पहले मोदी जी का भी रैली हुआ था, उनका भी विशाल रैली हुआ था।
मोदी जी का दस साल पूरा हो गया ना, कांग्रेस का भी दस साल पूरा हुआ था, मोदी जी का भी दस साल पूरा हो गया।
अच्छा, तो क्या इस बार केंद्र में अखिलेश भैया को बैठाएंगे क्या आप लोग?
यूपी से तो हम लोग बैठाएंगे, आगे देखते हैं कौन बनता है प्रधानमंत्री, राहुल गांधी या ममता बनर्जी या कोई भी बन।
बहुत सारे लोग हैं जो कि उनका मुद्दा एक है, अगर आप लोग इंडिया गठबंधन को वोट करना चाह रहे हैं तो किस मुद्दे को लेकर इस बार वोट करना चाह रहे हैं इंडिया गठबंधन को?
अभी भाई पंद्रह लाख तो आया नहीं, उसका इंतजार करते करते दोबारा वोट दे दिए सब पब्लिक। अभी तिबारा उनके झांसे में कोई आने वाला नहीं है, सब हर बिरादरी के लोग उनको पलट देंगे। इस बार इंडिया गठबंधन की विजय पक्की
अच्छा, आप सिंगर है, जाते होंगे समाज में, लोगों के बीच गाना वाना गाते होंगे, कोई गाना है सपा उपा का?
है ना भाई, बहुत सारा है।
एक बार सुना दीजिए फिर।
अरे अब की इलेक्शन ललितेश सिलेक्शन करना है सबको भाई, इसी में है सबकी भलाई, न करना गलती भाई। अब की इलेक्शन ललितेश सिलेक्शन करना है सबको भाई, इसी में है सबकी भलाई, न करना गलती भाई। कि नहीं भूल सकते ऐसा किया है जो गांधी परिवार ने, योगी को देखा मोदी को देखा, हाथी वाली गई लहराई, न करना गलती भाई, इसी में है सबकी भलाई।
आप कह रहे हैं कि यह हाथी खो गया है, लेकिन चौहान जितने भी लोग हैं दादाजी को वोट कर रहे हैं इस समय।
अरे भैया दारा सिंह चौहान आ रहे हैं परसों यहाँ दो ठे गाड़ी लेके और तीन ठे मनई, अब उससे बड़ा और क्या कही बोले।
हाँ, अच्छा, मतलब यहाँ से हाथी जो है वो सफाया हो गया है।
कुछ नाम चर्चा ही नहीं है।
अच्छा, आप अखिलेश भैया के रैली में गए थे कि नहीं जब वहाँ हुआ था भदोही?
अरे भैया गए थे उनका दर्शन करने के लिए, हमको एक घंटा कम से कम रैली रेला करना पड़ा वहाँ रैली में।
जब उनके रैली खत्म हो गई उनका, उसके बाद का जो माहौल था वो देखे थे आप?
नहीं, रैली बीच में मैं छोड़ के आ गया क्योंकि इतना वहाँ पे गर्मी और पसीना था, पूरा मेरा कपड़ा भीग गया था। बाहर निकला तो मेरा हमको ठंडा लगा तो मैं बोला भाई अब चलो बहुत हो गया।
वहाँ पे जितनी भी सारी कुर्सियाँ थी, जो कूलर पंखा था लगाया गया था, सब तोड़ दिए थे लोग उनके जाने के बाद।
सब सब फुल था। हाँ हाँ, चढ़ चढ़ के, क्योंकि
तो क्या आपको लगता है कि अगर गठबंधन सरकार यहाँ पे बनती है इस बार तो जो पब्लिक है उसको संभाल पाएंगे अखिलेश जी?
अरे बिल्कुल, क्या ऐसा दरअसल प्रॉब्लम क्या था कि यहाँ का जो डी एम साहब हैं, अभी उनको मालूम है कि इंडिया गठबंधन की सरकार मतलब इस समय चुनावी माहौल चल रहा है, तो उनको इतना बड़ा जगह देना चाहिए था कि पब्लिक कम से कम लाख दो लाख वहाँ पब्लिक जमा हो जाती है। अभी बालू मंडी में कितना जगह था, पंडाल तो छोड़ो, जितना तो हमें लगता है जो लाख पचास हजार पंडाल में बैठे थे उससे ज़्यादा बेचारे तो धूप में बैठे थे। राइट साइड में कम से कम पचास हजार पब्लिक लेफ्ट साइड में, रोड पे कितने लोग बैठ के खाली सुन रहे हैं भाषण उनका, देखने को जो है तरस गए उधर। मैं देखा था दस बजे से जो कुर्सी लगा के बेचारे बैठे थे वो भी नहीं देख पाए।
अच्छा, ये बताइए, आप कह रहे हैं गठबंधन जीतेगी, विपक्ष पार्टी बार बार कहती है इस बार जो साइकिल है वो पंचर हो चुकी है, इसीलिए ममता जी को लाई है, वो भी यहाँ रण छोड़ के भाग जाएंगे।
अब देखा चार सौ चार सौ तो है कुर्सी वाले सरे चिल्लाथन, बदवा में डेढ़ ही दो से में देख चला जाथन, ओकर काल है।
अच्छा, मतलब पूरा है कि इस बार ललितेश पति त्रिपाठी भदोही से सांसद बनेंगे।
अरे एकदम जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद।
आइए थोड़ा सा डॉक्टर साहब से बात करते हैं, क्योंकि आपको मैं बता दूं कि बी जे पी के जो प्रत्याशी हैं वो डॉक्टर साहब हैं, डॉक्टर बिंद जी। थोड़ा सा थोड़ा सा अच्छा, कोई बात नहीं है डॉक्टर साहब, बताइए, तमाम प्रकार के आदमी यहाँ आते हैं, क्या माहौल है चुनाव का, ये बता दीजिए।
अब चुनाव के बारे में हमें भी नहीं पता है भैया, हम सिर्फ दवा के विषय में बता सकते हैं चुनाव के बारे
अच्छा अच्छा, आप पर्सनली अपना बताइए कि आप किसको जिता रहे हैं इस बार।
में। जो अच्छा कैंडिडेट हमें समझ में आएगा उसको हम वोट दे देंगे।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
फूलचंद पाल।
फूलचंद पाल। चलिए डॉक्टर साहब, कोई बात नहीं है। फिलहाल में भैया थे, एक सिंगर थे और यहाँ पे थे, मुलाकात हो गई तो मैंने सोचा आप लोगों से थोड़ा बात, इनसे बात करते हैं और उसके बाद माहौल क्या है वो बताते हैं। तो ये कह रहे हैं कि हम गठबंधन को इस बार जिताएंगे, है कि नहीं भैया?
जीत पक्की है भैया।
पक्की है। फिलहाल में आप लोगों का क्या राय है, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। आप भैया से जो बात कहें उससे सहमत है या नहीं, आप लोग ज़रूर कमेंट करिएगा। चलिए, ऐसे ही हम आप लोगों को चुनावी जो माहौल है वो आप लोगों को दिखाते रहेंगे।